नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा लें, लाइक करें, कमेंट करें, अधिक से अधिक शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज साधारण ब्याज पर हमारा दूसरा भाग है। आज हम इसमें एक पार्ट हम करा चुके हैं, उसमें आपको एक प्रकार के सवाल करा चुके हैं। आज हम इसमें मूलधन कैसे ज्ञात कर सकते हैं, ब्याज दिया हो तो कैसे ज्ञात कर सकते हैं, मिश्रधन हम किस तरह से ज्ञात कर सकते हैं, आज उसको हम लेके सवाल हल करेंगे। ठीक है, तो चलिए आज हम पहला सवाल देखते हैं। वह धनराशि ज्ञात कीजिए जिस पर सात परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज दो सौ अस्सी रुपये है, जो चार वर्ष की अवधि के लिए उधार दिया गया है। तो आपको दिया क्या क्या है क्वेश्चन, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, क्या क्या दिया गया है। आपको जो रेट दी गई है वो दी गई है दोस्तों सात परसेंट। कितनी दी गई है रेट आपकी जो दोस्तों दी गई है वो सात परसेंट दी गई है। और चार वर्ष की अवधि के लिए टाइम जो कितना दिया गया है वो चार वर्ष की अवधि के लिए दिया गया है। क्लियर, चार वर्ष की अवधि। और जो ब्याज है साधारण ब्याज वो कितना है, दो सौ अस्सी रुपये। कितना है, दो सौ अस्सी रुपये है। तो हमको धनराशि ज्ञात करनी है। मैं आपको आपके लिए सारी चीज़ एक एक पॉइंट इसलिए लिखता हूँ कि आपको पता लगे कि रेट भी दी है, टाइम भी दिया है और ब्याज भी। Simple interest, इसका मतलब साधारण ब्याज और पी का मतलब मूलधन। मैं कल आपको ये सारी चीज़ बता चुका हूँ। अगर दोस्तों आपने पहली वीडियो हमारी नहीं देखी है तो आप जा कर के, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप जा कर के उस वीडियो को आराम से देख सकते हो, आपकी समझ में आसानी से आ जाएगा। तो मैंने आपको ये बताया था, आप समझ लीजिए कि आप इस अगर इसको देखोगे तो परसेंट को जैसी खोलोगे तो कहोगे सर परसेंट का मतलब ही सौ होता है। क्लियर हुआ? तो सौ रुपये पे कितना ब्याज लग रहा है, तो आप ये कहोगे कि सर सौ रुपये पर एक वर्ष के अंतर्गत, एक वर्ष के अंतर्गत सात रुपये का ब्याज लग रहा है। सौ रुपये पर कितना ब्याज लग रहा है दोस्तों, सात रुपये का ब्याज लग रहा है। किस पर? सौ रुपये पर एक वर्ष के अंत में सात रुपये का ब्याज लग रहा है। लेकिन हमें कितना वर्ष दिया गया है दोस्तों, तो ये आपको दोस्तों चार वर्ष दिया गया है। तो आप देखोगे कि चार वर्ष के अंतर्गत जब एक वर्ष में सात रुपये है तो चार वर्ष के अंतर अंतर्गत अट्ठाईस रुपये आपका ब्याज हो जाएगा। ब्याज जो हमें दिया गया दो सौ अस्सी रुपये, तो आपको एक जीरो इधर चिपकाना है, एक जीरो इधर चिपकाना है, तो आपको दोस्तों पता लग गया कि आपका मूलधन कितना होगा, एक हज़ार रुपये हो गया। समझ आया? एक बार फिर समझ लीजिए। आपने देखा दोस्तों कि सौ रुपये पर, ये सौ रुपये पर एक वर्ष के अंतर्गत सात रुपये ब्याज मिल रहा है, तो चार वर्ष के अंतर्गत सौ रुपये पर अट्ठाईस ब्याज मिल जाएगा। लेकिन ब्याज कितना है दोस्तों, दो सौ अस्सी, तो आपको एक जीरो इधर लगाना है, एक जीरो इधर लगाना है, तो ब्याज दो सौ अस्सी रुपये होगा। तो आपका जो प्रिंसिपल मूलधन कितना हो जाएगा, आपका हो जाएगा एक हज़ार रुपये। क्लियर समझ में आ गया?
चलिए दोस्तों, अगर आपकी समझ में आ गया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। दोस्तों चलते हैं सेकंड सवाल की तरफ। किसी धन पर पाँच परसेंट साधारण ब्याज की दर से ब्याज चार साल में आठ सौ रुपये हो जाता है तो वह धनराशि कितनी है? तो दोस्तों आपने देखा कि जो यहाँ पर रेट जो दी गई है दोस्तों, जो रेट दी गई है वो कितनी दी गई है? पाँच परसेंट। ठीक है, पाँच परसेंट दी गई है। टाइम जो कितना दिया गया वो दिया गया चार वर्ष का टाइम दिया गया, चार वर्ष का टाइम दिया गया है। और जो ब्याज कितना होता है दोस्तों, ब्याज जो कितना हो जाता है वो आठ सौ रुपये हो जाता है। तो आपसे पूछ रहा है कि वह धनराशि कितनी है। क्लियर समझ आया? तो दोस्तों आप ये देखोगे, आपकी समझ में ये आ रहा है कि सर एक साल में आप सौ रुपये में पाँच रुपये ब्याज लगाते हो, ठीक है। तो आप ये देखोगे कि सौ रुपये पर एक वर्ष के अंतर्गत, एक ईयर के अंतर्गत पाँच रुपये ब्याज बन रहा है। कितना बन रहा है? पाँच रुपये ब्याज बन रहा है। तो जाहिर सी बात है कि चार वर्ष में, एक वर्ष में पाँच बन रहा है सौ रुपये पर, तो चार वर्ष में कितना बन जाएगा? तो पाँच चौके बीस। तो आप ये कहोगे सर कि एक वर्ष में सौ, चार वर्ष में सौ रुपये पर बीस रुपये ब्याज बन जाएगा। कितना बन जाएगा? बीस। लेकिन दोस्तों हमें ब्याज दिया कितना है? आठ सौ रुपये दिया है। और अब आपको पता है कि ये जो हमें ब्याज जो आठ सौ रुपये दिया गया है, जबकि यहाँ पर बीस है, तो आप बीस का इसमें डिवाइड करोगे तो दोस्तों आपको पता लग जाएगा कि चालीस का, बीस का इसमें डिवाइड करोगे चालीस बार जाएगा, तो चालीस का आप इसमें जैसे मल्टीप्लाई कर दोगे दोस्तों तो आपका जो आंसर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा? चार हज़ार रुपये। तो आपको दोस्तों पता लग गया कि आपका जो मूलधन कितना है, चार हज़ार रुपये। यही आपका प्रश्न में पूछा गया है। समझ आया? एक साल में सौ रुपये पर पाँच रुपये ब्याज बनता है तो चार वर्ष में बीस बन जाएगा, लेकिन ब्याज हमें आठ सौ रुपये बनाना है। तो आपको कैसे पता करना है? बीस का जैसे ही इसमें डिवाइड कर दोगे चालीस बार जाएगा, चालीस का आप सौ में मल्टीप्लाई कर दोगे तो चालीस पे दो जीरो लगा दोगे तो चार हज़ार आपका आंसर हो जाएगा। इतने सरल सरल तरीके से आपको कहीं नहीं मिलेगा। समझ में आ गया? मैं हर सवाल के दो क्वेश्चन लेके चलूँगा जिससे आपका हर सवाल क्लियर हो जाए। क्लियर हुआ? चलते हैं अगला सवाल लेके चलते हैं। अगला सवाल क्या है आपकी स्क्रीन पर? पंद्रह सौ रुपये का धन छः परसेंट वार्षिक दर से पाँच वर्ष के लिए उधार दिया गया। कितना दिया गया है? पंद्रह सौ रुपये का धन छः परसेंट वार्षिक दर से पाँच वर्ष के लिए उधार दिया गया। अवधि के अंत में मिश्र धन कितना हो जाएगा? तो सवाल आपका है दोस्तों, आपका स्क्रीन पर सवाल दिया गया है कि हमने जो क्या किया है, किसी को पैसा ब्याज पर दिया गया है, वो आपको दिया गया है पंद्रह सौ रुपये। पंद्रह सौ रुपये का हमने धन दिया है, पंद्रह सौ रुपये का धन दिया गया है और रेट जो कितनी लगाई है वो दी गई है छः परसेंट।
कितनी लगाई है? रेट जो छः परसेंट लगाई गई है और जो टाइम दिया गया है, कितने टाइम के लिए दिया गया है, जो टाइम दिया गया है पाँच वर्ष के लिए दिया गया है दोस्तों। कितने वर्ष के लिए दिया गया है दोस्तों? पाँच वर्ष के लिए दिया गया है। और आपसे पूछा गया है कि मिश्र धन कितना हो जाएगा, मतलब ये अमाउंट हो कितना जाएगा। क्लियर हुआ? हमें रेट जो प्रिंसिपल दिया है वो पंद्रह सौ रुपये दिया है, रेट परसेंट सिक्स परसेंट, टाइम दिया है आपको पाँच वर्ष और वो अमाउंट हमको ज्ञात करना है। तो दोस्तों जब आपको रेट मिल जाती है तो मैंने भी आपको बताया कि आप सौ मान के चलोगे और आप ये कहोगे कि सर एक साल में सौ रुपये पर छः रुपये ब्याज मिल रहा है। मैं इसको कई बार बता चुका हूँ कि ब्याज हमेशा परसेंट पर लगता है, मतलब सौ पर लगता है। तो सौ रुपये पर एक साल में छः रुपये ब्याज मिलता है तो आप कहोगे कि सर पाँच वर्ष में यही जो ब्याज छः रुपये एक साल में मिल रहा है, पाँच वर्ष में कितना हो जाएगा? तीस रुपये हो जाएगा, पाँच छः के तीस। समझ आया? तीस रुपये हो जाएगा। लेकिन ये तो ब्याज तीस रुपये हो जाएगा, हमें निकालना क्या है? मिश्र धन। तो दोस्तों अब आपको निकालना कितने रुपए का है? पंद्रह सौ रुपये, जबकि यहाँ पर हम कितने का तीस रुपये ब्याज कर रहे हैं। तो आपने देखा कि सर ये तो तीस रुपये सौ रुपये पे ब्याज है, तो पंद्रह सौ के लिए यहाँ पर पंद्रह का गुणा कर दोगे तो पंद्रह सौ बन जाएगा। देखिए दो जीरो पहले से ही है, पंद्रह का गुणा इसमें किया तो पंद्रह का इसमें करोगे पंद्रह तीन पैंतालीस, तो आप कहोगे कि सर ब्याज हमारा चार सौ पचास बन गया। कितना ब्याज बन गया? चार सौ पचास बन गया। और आप देखोगे दोस्तों कि पंद्रह सौ रुपये हमने दिया गया था और चार सौ पचास रुपये ब्याज बन गया है, तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मिश्रधन जो कितना हो जाएगा वो हो जाएगा उन्नीस सौ पचास रुपये। कितना हो जाएगा? पंद्रह सौ में जैसे ही चार सौ पचास को ऐड कर दोगे वही आपका अमाउंट बन जाएगा। समझ आया? क्योंकि मैंने कल आपको बताया था कि जो अमाउंट जो होता है वो प्रिंसिपल प्लस जो Simple interest दोनों को ऐड कर दिया जाता है दोस्तों, वही अमाउंट कहलाता है। जो बच्चे होशियार हैं उन बच्चों के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जो बच्चे कमज़ोर हैं उनको मुझे लेके चलना पड़ रहा है। और कहते हैं ना कि धीरे धीरे ही हम सीखते जाते हैं और कठिन, सरल से कठिन की तरफ चलेंगे। हम उन बच्चों के लिए भी सवाल लेके चलेंगे जो रिवाइज करना चाहते हैं। क्लियर हुआ? चलिए अगला क्वेश्चन देख। पाँच हज़ार रुपये का छः परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से चार वर्ष के लिए उधार दिया गया, तो बताओ वह कितने रुपए हो जाएगा। पाँच हज़ार रुपये का छः परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष के लिए उधार दिया गया, तो बताओ वह कितने रुपए हो जाएगा। आपको ये बताना है कि कितने पे हो जाएगा। तो दोस्तों ये बिल्कुल सेम वही सवाल है, उसी की तरह सवाल दिया गया है। क्या दिया गया है देखिए, अब अभी हमने पंद्रह सौ रुपये दिया था, यहाँ पर आपको कितना दिया गया दोस्तों, यहाँ पाँच हज़ार रुपये दिया गया। क्लियर हुआ? पाँच हज़ार रुपये दिया गया है। और जो रेट दोस्तों दी गई है वो कितनी दी गई है, वो रेट आपको दी गई है छः परसेंट दी गई है। कितनी दी गई है? छः परसेंट। और टाइम जो दिया गया है वो चार वर्ष के लिए दिया गया है।
वो आपसे पूछ रहा है का अमाउंट कितना हो जाएगा। अभी आपको सवाल कराया था, समझ में आ गया, सेम उसी तरह से सवाल है, आप जल्दी से फटाफट कर सकते हो कि सर सौ रुपये पर एक वर्ष के अंतर्गत छः रुपये ब्याज बनता है, तो दोस्तों आप कहोगे कि चार वर्ष के अंतर्गत चौबीस रुपये ब्याज बन जाएगा, छः चौक चौबीस रुपये, क्योंकि चार छिक्के चौबीस रुपये ब्याज बन जाएगा। लेकिन हमें पैसा कितना दिया गया, पाँच हज़ार रुपये दिया गया है, तो दो जीरो पहले से ही है पाँच हज़ार में, पचास का इसमें अगर मल्टीप्लाई करते हैं दोस्तों तो पचास का आप इधर जैसी मल्टीप्लाई करोगे चौबीस पंजे एक सौ बीस ब्याज हमारी बारह सौ रुपये बन जाएगी। कितनी बन जाएगी ब्याज, बारह सौ। पचास का चौबीस में मल्टीप्लाई करोगे बारह सौ बन जाएगा। लेकिन हमें अमाउंट चाहिए दोस्तों, हमको करना क्या है, तो बारह सौ और आपका पाँच हज़ार, तो आपका जो अमाउंट बन जाएगा दोस्तों वो कितना बन जाएगा, बासठ सौ रुपये अमाउंट बन जाएगा, छः हज़ार दो सौ रुपये अमाउंट आपका बन जाएगा। समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से पाँच सौ रुपये का कितने वर्ष में साधारण ब्याज डेढ़ सौ रुपये हो जाएगा। तो बहुत अच्छा सवाल है, ये बिल्कुल अलग टाइप का है। यहाँ पर आपको पाँच सौ रुपये दिया गया है और दोस्तों टाइम नहीं दिया गया, इसमें समय पूछा गया है। क्या दिया गया है, पाँच सौ रुपये। आपने पाँच सौ रुपये ब्याज पर दिया गया है और रेट दोस्तों दी गई है वो आपको फाइव परसेंट, पाँच परसेंट दी गई है और आपको टाइम मालूम नहीं है, लेकिन जो ब्याज दोस्तों वो दे दिया डेढ़ सौ रुपये ब्याज हो जाएगा। कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ रुपये ब्याज हो जाएगा। तो दोस्तों आपको टाइम बताना है, ठीक है, आपको क्या बताना टाइम। अब तुम सोच रहे हो सर अब कैसे करेंगे, हमें तो टाइम पता ही नहीं है। तो दोस्तों आपको इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जब आपको ये दोनों चीज़ मिल जाती हैं तो आप बड़ी आसानी से हल कर सकते हो। देखो दोस्तों करेंगे कैसे, हमें पाँच सौ रुपये दिया गया है और पाँच साल में पाँच परसेंट रेट से, टाइम नहीं पता हमें, पाँच परसेंट रेट से कितना रुपये बन रहा है, डेढ़ सौ रुपये बन रहा है। कितना बन रहा है, डेढ़ सौ रुपये बन रहा है। सीधा सीधा हमने सारी चीज़ें लिख दी हैं, तीनों चीज़। पाँच सौ रुपये का पाँच, पाँच परसेंट की रेट से, रेट का मतलब परसेंट, पाँच परसेंट रेट से डेढ़ सौ रुपये बन रहा है। तो जब पाँच परसेंट रेट से डेढ़ सौ बन रहा है तो पाँच सौ पे तो डेढ़ सौ बन रहा है, तो सौ पे कितना बन जाएगा, हम ये तो कर लें। तो हमने ये देखा, आपने कहा कि सर सौ रुपये पर पाँच से जब इसमें डिवाइड किया तो पाँच से इसमें डिवाइड कर देंगे तो तीस रुपये बन जाएगा। पाँच से ये सौ बार डिवाइड हो चला जाएगा और पाँच से ये तीस बार चला जाएगा, ठीक है। तो आपने कहा सर पाँच सौ रुपये पे पाँच परसेंट रेट से तीस, तीस रुपये बन रहा है, तो पाँच तो भैया पाँच परसेंट के रेट से बन रहा है, इसको भाग डिवाइड कर दो। जैसे ही आपने डिवाइड कर दिया तो भैया रेट आप देखोगे, रेट जैसे निकालोगे तो छः बार जाएगा, तो आपका जो समय आ जाएगा वो दोस्तों छः वर्ष निकल के आ जाएगा। जैसे ही रेट का आप इस ब्याज में डिवाइड करते हो छः वर्ष आ जाएगा। जिन बच्चों को नहीं पता है उनको मैंने समझाया था कि ब्याज बराबर रेट इंटू टाइम होता है। जब भी हम ब्याज में रेट टाइम रेट का रेट में डिवाइड कर देंगे दोस्तों तो जो ब्याज ही है वही टाइम बन जाएगा, जो सौ रुपये पे जो ब्याज होगी वही टाइम बन जाएगा। समझ आया? क्लियर समझ में आ गया होगा। चलिए अगर आपकी समझ में नहीं आए तो दूसरा सवाल भी करते हैं, क्लियर आपकी समझ में बिल्कुल आसानी से आ जाएगा। सवाल क्या है, साधारण ब्याज की छः परसेंट वार्षिक की दर से दो हज़ार रुपये का साधारण ब्याज छः हज़ार रुपये हो तो कितने समय की अवधि होगी, मतलब क्या समय होगा, ये आपको ज्ञात करना है दोस्तों। चलिए तो अगला दोस्तों सवाल देखेंगे क्या कह रहा है कि आपको जो दिया गया है दोस्तों वो रेट वो आपको छः परसेंट दी गई है, रेट आपको छः परसेंट दी गई है और आपको जो पैसा दिया गया प्रिंसिपल वो दो हज़ार रुपये दिया गया, ठीक है। और आपका जो ब्याज जो बन रहा है दोस्तों, Simple interest जो बन रहा है वो कितना बन रहा है, छः सौ रुपये बन रहा है। कितना बन रहा है, छः सौ रुपये बन रहा है। तो आपसे पूछ रहा है कि आप टाइम बताइए फटाफट, अगर आपकी समझ में आ गया जिन बच्चों की तो कमेंट बॉक्स में इसका आंसर ज़रूर दें। तो दोस्तों देखेंगे हम, मैंने अभी आपको बताया कि जब भी ब्याज और प्रिंसिपल दोनों दिए जाते हैं तो हम इस तरह से लिख सकते हैं कि दो हज़ार रुपये का छः रेट से, दो हज़ार रुपये का छः परसेंट से रेट लगा लो या परसेंट लगा दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ब्याज कितना बन रहा है दोस्तों, छः सौ रुपये बन रहा है। कितना बन रहा है, छः सौ रुपये बन रहा है। तो मैंने अभी आपको बताया था कि ऐसी कंडीशन में हमें सौ पे निकाल के लाना है। तो आप ये कहोगे सर एक जीरो से मैंने जीरो काट दिया और दो से इसे सौ बार काट दिया और दो से आपने इसको तो ऐसे ही रहने दो, दो को इससे काट दिया तो तीस बार कट गया। तो आपने देखा कि तीस सौ रुपये पर छः परसेंट से तीस रुपये ब्याज बन रहा है, तो फिर आप छः का इसमें डिवाइड करोगे तो पाँच बार जाएगा और यही दोस्तों आपका सौ रुपये पर कोई हमने जो रेट लगाई है वो पाँच वर्ष आपका आंसर टाइम निकल के आ जाएगा और आपका जो आंसर होगा वो कितना होगा, पाँच वर्ष का होगा। समझ में आ गया होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब हम रेट किस तरह से ज्ञात करेंगे, अब हम रेट के सवाल लेके चलते हैं। आपको मैंने प्रिंसिपल निकालना सिखा, सिखाया, आपको मैंने टाइम निकालना सिखाया। अब दोस्तों हम ये देखते हैं कि अगर रेट ना दी हो तो हम रेट किस तरह से निकालेंगे। क्लियर हुआ? चलिए, बारह हज़ार पाँच सौ रुपये की धनराशि चार वर्षों में साधारण ब्याज तीन हज़ार रुपये हो जाती है। चार वर्षों में साधारण ब्याज तीन हज़ार रुपये हो जाती है, तो ब्याज की दर क्या है? तो सवाल क्या है, आपकी स्क्रीन पर है सवाल, देखिए सवाल एक बार फिर पढ़ देता हूं कि जो पैसा दिया गया दोस्तों वो बारह हज़ार पाँच सौ, जो हमें पैसा दिया गया वो बारह हज़ार पाँच सौ रुपये दिया गया है। कितना दिया गया, बारह हज़ार पाँच सौ दिया गया है और चार वर्षों में तीन हज़ार रुपये ब्याज बन रहा है। समय चार वर्ष दे दिया है दोस्तों और तीन हज़ार रुपये जो Simple interest है दोस्तों वो तीन हज़ार रुपये बन रहा है।
आपको रेट नहीं पता कि सर इसको कैसे हल करेंगे, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जिस तरह से हमने अभी आपको रेट रखा तो उसी जगह पे टाइम रख लेंगे। जैसे कि बारह हज़ार पाँच सौ रुपये हमने लिया और चार वर्ष में, चार टी में, चार टाइम में कितना हो रहा है, तीन हज़ार रुपये बन रहा है। इतना तो अभी मैंने कराया था यहाँ पर जब रेट लिया था, अब मैं टाइम ले रहा हूँ। क्लियर हुआ? अब आप क्या करोगे दोस्तों, अब आपको पता है कि सौ बनाने के लिए दो जीरो तो हमारे पास पहले से ही है, तो हम इससे डिवाइड कर देंगे इससे, और इससे डिवाइड करेंगे तो आपका ये जाएगा बारह बार डिवाइड हो जाएगा। कितनी बार चला जाएगा, बारह बार डिवाइड डिवाइड हो जाएगा, क्योंकि 125 दूनी कितना होता है, सॉरी बारह बार नहीं होगा यार, 125 दूनी ढाई सौ और चौका पाँच सौ और हज़ार में डिवाइड करेंगे तो अट्ठे आठ तीन चौबीस, तो ये हो जाएगा आपका दोस्तों चौबीस बार। मतलब एक हज़ार का चार वर्ष में चौबीस रुपये ब्याज बन रहा है, किससे, सौ रुपये पर। ठीक है, सौ रुपये पर चार वर्ष में चौबीस रुपये ब्याज बन रहा है। तो दोस्तों चार से आप जैसे इसमें डिवाइड करोगे तो छः बार, कितनी बार जाएगा, छः बार। तो दोस्तों आपका कितना आंसर आ जाएगा टाइम से छः, तो छः परसेंट हमारी रेट आ जाएगी। रेट कितनी आ जाएगी, छः परसेंट रेट आ जाएगी। क्लियर समझ आया? क्या समझ आया? छः परसेंट रेट निकल के आ जाएगी। अगर आपकी अभी भी समझ नहीं आया तो चलिए हम एक सवाल और प्रैक्टिस के लिए ले लेते हैं। एक रुपये का साठ वर्षों में सरल ब्याज नौ रुपये बन जाता है। एक रुपये का साठ वर्षों में सरल ब्याज नौ रुपये बन जाता है, तो प्रतिवर्ष ब्याज की दर ज्ञात करो। तो प्रतिवर्ष ब्याज की दर ज्ञात करो। तो दोस्तों आपका सवाल क्या है, सवाल देख लेते हैं। सवाल में बोला गया है कि एक रुपये का पैसा जो हमें दोस्तों दिया गया है वो एक रुपया दिया गया, ठीक है, और साठ वर्ष टाइम दोस्तों दिया गया हमें साठ वर्ष, और साठ वर्ष में कितना ब्याज बन रहा है, नौ रुपये बन रहा है दोस्तों। ठीक है, ब्याज जो हमारा बन रहा है दोस्तों वो नौ रुपये ब्याज बन रहा है। तुम कह रहे हो सर ये कैसे हो गया, बिल्कुल हो गया, नौ रुपये ब्याज बन गया है। तो आपसे पूछा गया है कि बताइए कि रेट कितने परसेंट लगाया गया होगा। तो दोस्तों आप करोगे क्या, आपने देखा कि एक रुपये पर, एक रुपये पर और साठ वर्ष में, साठ टाइम में कितना बन रहा है, नौ रुपये ब्याज बन रहा है। तो आप जब इसको सौ बनाओगे दोस्तों तो दो जीरो इधर चिपका दो और दो जीरो इधर चिपका दो, कोई दिक्कत नहीं है भाई, दो दो जीरो मैंने इधर उधर लगा दिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब आपको एक जीरो से इसे जीरो काट लो और छः से इसे नब्बे, पंद्रह छः के नब्बे, पंद्रह बार जा रहा है, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, पंद्रह परसेंट। यही कह सकते हो कि सौ पे भैया टाइम में पंद्रह परसेंट रेट लगाया होगा। क्लियर हुआ? तो यही आपका आंसर हो गया होगा। अगर दोस्तों अगर आपको मेरा कॉन्सेप्ट अच्छा लग रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अधिक से अधिक बच्चों को शेयर कर दें, ठीक है, और कमेंट करें जो भी आपको क्वेश्चन की प्रॉब्लम हो, कठिन से कठिन सवाल पूछना चाहते हैं आप कमेंट बॉक्स में भेजिए। सारे टॉपिक लेके चलेंगे, लेकिन एक एक क्वेश्चन को करा के चलेंगे, एक एक टाइप को करा के चलेंगे, जिससे आपको आसानी से कोई भी चैप्टर में से सवाल आए उसको हल कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारे ए एम एजुकेशन को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और शेयर भी जरूर कर दीजिए। तो आज का एपिसोड हमारा यहीं ख़त्म होता है। अगली क्लास कल उसी समय मिल जाएगी आपको। नमस्कार।